नमस्कार, मैं प्रिया। आज 2 दिसंबर, चले जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। Bihar में शिक्षा विभाग में निकाली जाएंगी लगभग 8000 नौकरियां। Bihar में नई सरकारी नौकरियां जल्द ही आने वाली है। यह नौकरियां शिक्षा विभाग में देखने को मिलेगी। नौकरियां देने की प्रक्रिया नए साल से शुरू हो जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार Bihar में लगभग 8000 physical teacher की भर्ती होनी है। यह physical teacher middle school में भर्ती किए जाएंगे। इसकी प्रक्रिया तो पहले ही चल रही आ रही है। physical teacher बहाली के लिए शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर राज्य पद वर्ग समिति की स्वीकृति पहले ही मिल चुकी है, लेकिन Bihar में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव की वजह से इस प्रस्ताव को कैबिनेट की मंजूरी के लिए नहीं भेजा जा सका था। कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद करीब 8000 पदों पर टीचर की बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। Bihar के sitamarhi जिले के पंथ पाकड़ में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। माता सीता और भगवान राम और परशुराम संवाद स्थल धाम के रूप में जाना जाने वाला पंथ पाकड़ धाम जिला मुख्यालय से 8 किलोमीटर उत्तर दिशा में स्थित बथनाहा प्रखंड में स्थित है। मान्यता है कि जनकपुर में मां सीता की डोली अयोध्या के लिए जा रही थी तो इसी पंथ पाकड़ गांव में रुकी थी और यहीं पर भगवान राम और परशुराम के बीच संवाद हुआ था एवं परशुराम ने राम को अयोध्या जाने का रास्ता यहीं से दिखाया था। यहीं पर मां सीता ने विश्राम के बाद एक पाकड़ के पेड़ की डाली को तोड़कर दातुन की और दातुन के चीरा पास में ही फेंक दिया था, जिसका नतीजा हुआ कि इस स्थल पर पाकड़ का पेड़ उगाया। मां जानकी की डोली स्थल पथ पाकड़ में लोग दूर दराज से दर्शन के लिए आते हैं। इस बात की चर्चा तुलसीदास और वाल्मीकि रचित रामायणों में भी है। इस मंदिर परिसर में एक प्राचीनतम कुंड भी है। Bihar में कोविड 19 के मिले 400 से ज्यादा मामले। Bihar में कोविड 19 प्रभावितों की रफ्तार धीमी होती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर चार सौ बयासी नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख छत्तीस हजार अंठानवे पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो टॉप तीन जिलों में राजधानी Patna में कुल मिलाकर एक सौ तैंतीस मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही Aurangabad में उनचालीस और Muzaffarpur में अड़तीस मामले सामने आए हैं। अब Bihar में तेजी से लगाया जाएगा स्मार्ट प्रीपेड मीटर। Bihar राज्य का बिजली नुकसान दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar राज्य का बिजली नुकसान वर्तमान समय में तैंतीस फीसदी से अधिक दर्ज किया गया है। नुकसान को देखते हुए बिजली विभाग की तरफ से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की योजना अब शहर से शुरू करवाने की कवायद तेज हो गई है। खासकर शहरी और अर्ध शहरी इलाके जहां बिजली का नुकसान अधिक देखने को मिलता है, वहां सबसे पहले स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाए जाने का फैसला सुनाया गया है। अधिकारियों की माने तो nawada, आरा, ढाका, बख्तियारपुर, दाऊदनगर, shiekhpura, सासाराम, lakhisarai, मसौढ़ी, शेरघाटी, jehanabad, Bihar Sharif, विक्रमगंज, बाढ़, नवगछिया, बरबीघा और मोकामा इलाके में पचास फीसदी से अधिक के बिजली के नुकसान कंपनी को झेलने पड़ रहे हैं।
Bihar में बर्फीले हवाओं के कारण तापमान में आएगी गिरावट। Bihar में बर्फीली हवाओं का असर देखने को मिलने वाला है। मिली जानकारी के अनुसार पर्वतीय क्षेत्रों से आ रही बर्फीली हवाओं के कारण Bihar में राजधानी Patna सहित विभिन्न शहरों में तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। मौसम रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले कुछ दिनों में न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की गिरावट देखने को मिल सकती है। दूसरी तरफ ठंड बढ़ते ही स्किन से जुड़ी विभिन्न बीमारियों के मरीजों में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। पीएमसीएच, आईजीआईएमएस समेत शहर के विभिन्न अस्पतालों में ठंड में होने वाली स्किन की कई बीमारियों को लेकर अच्छी संख्या में मरीजों की आवाजाही शुरू हो गई है। बंद हो गया इकहत्तर साल पुराना जवाहर टॉकीज। एकीकृत Bihar का तीसरा सबसे पुराना और इकहत्तर साल से भागलपुर का मनोरंजन कर रहा सिनेमा हॉल जवाहर टॉकीज स्थायी तौर पर बंद कर दिया गया है। जवाहर टॉकीज की स्थापना 1950 को बरारी स्टेट के जमींदार नरेश मोहन ठाकुर ने की थी। आपको बता दें, नरेश बाबू कांग्रेस पार्टी में एमएलसी थे। इसी कारण देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से वो काफी भावनात्मक रूप से जुड़े हुए थे। सिनेमा हॉल के वर्तमान मालिक प्रेमंद्र मोहन ठाकुर बताते हैं कि इसी वजह से उन्होंने अपने सिनेमा हॉल का नाम जवाहर टॉकीज रखा था। आनंद विहार भागलपुर विक्रमशिला एक्सप्रेस का बदल गया time table. Vikramshila superfast special train का आनंद विहार टर्मिनल से परिचालन में बदलाव किया गया है। डाउन मार्ग में एक दिसंबर से यह ट्रेन आनंद विहार टर्मिनल से दोपहर दो बजकर चालीस मिनट के बाद दिन में एक बजकर पंद्रह मिनट पर खुलेगी। आनंद विहार टर्मिनल से Patna जंक्शन की दूरी करीब तेरह घंटे में करेगी। सोमवार को रेलवे ने विक्रमशिला का आनंद विहार से भागलपुर के बीच का नया समय सारणी जारी कर दिया है। नई टाइम टेबल के अनुसार अब Patna जंक्शन पर विक्रमशिला एक्सप्रेस डाउन मार्ग में अहले सुबह दो बजकर दस मिनट पर पहुंचेगी और दस मिनट के ठहराव के बाद दो बजकर बीस मिनट पर भागलपुर जंक्शन के लिए खुलेगी। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे गुरमीत चौधरी की। गुरमीत चौधरी का जन्म 22 फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को Bihar के भागलपुर जिले में हुआ था। रामायण सीरियल से घर घर में पहचान बनाने वाले गुरमीत चौधरी Bihar के ही रहने वाले हैं। गुरमीत चौधरी ने साल 2008 में भगवान राम की भूमिका निभाई थी। इतना ही नहीं, उन्होंने रामायण के अलावा गीत हुई सबसे पराई, पुनर्विवाह जैसे सीरियल में भी काम किया है। इसके साथ ही उन्होंने Zee Rishtey award for favourite popular face के अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। गुरमीत चौधरी ने अपने एक्टिंग करियर में सीरियल में तो काम किया ही, साथ ही उन्होंने कई फिल्मों में भी काम किया है। मगही पान के शौकीनों की संख्या में देखने को मिल रही है गिरावट। पान खाने के शौकीनों की कमी नहीं होती थी। बड़ी संख्या में लोग पान का सेवन करते थे। पान खाना लोग शुभ भी मानते थे और इससे पाचन क्रिया भी बेहतर होती है, परंतु समय के साथ पान के शौकीनों की संख्या कम होती जा रही है। वर्तमान स्थिति पर नजर डालें तो कुछ चुनिंदा लोग ही अब पान का सेवन करते हैं। पान के पत्ते की बिक्री नहीं होने से उत्पादकों की स्थिति दयनीय होती जा रही है। पान उत्पादक किसान इसकी खेती से मुंह मोड़ना भी शुरू कर चुके हैं। हालांकि लॉकडाउन की वजह से भी मगही पान के उत्पादक किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। पान अनुसंधान केंद्र इस्लामपुर द्वारा किसानों की समस्या से निजात दिलवाने के लिए पान के पत्ते से तेल निकालने की यूनिट स्थापित करने का प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है। Bihar कृषि विश्वविद्यालय सबौर को स्वीकृति के लिए पत्र भेज दिया गया था।
मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जुहू सफारी समेत कई निर्माण कार्यों का किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री Nitish Kumar बीते दिन Rajgir पहुंचे, जहां उन्होंने जुहू सफारी समेत कई निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया। मिली जानकारी के अनुसार सबसे पहले वो निर्माण हो रहे चार सीटर रोपवे का निरीक्षण करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने निर्माण एजेंसी को जनवरी महीने तक काम पूरा कर रोपवे को चालू करने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने इस दौरान कहा कि जाड़े के मौसम में यहाँ देशी के अलावा विदेशी पर्यटक भी आते हैं, इसीलिए जनवरी में यह चालू हो जाना जरूरी है। इसके साथ ही उन्होंने बैटरी चलित गाड़ी से घोड़ा कटोरा पहुंचकर झील का निरीक्षण भी किया। इसके साथ ही वेणुवन पहुंचकर पार्क निर्माण कार्य का जायजा लिया। डीआईजी मनु महाराज ने दो दरोगा को किया सस्पेंड। Bihar में इन दिनों कई अप्रिय वाक्यों की घटना सामने आ रही है। पिछले कुछ ही घंटों के भीतर कई बड़े बड़े वारदात को अंजाम दिया गया है, जिससे पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठने लगे हैं। लॉ एंड ऑर्डर को और भी ज्यादा मजबूत बनाने के लिए लापरवाह पुलिसकर्मियों के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया जा रहा है। डीआईजी ने दो दरोगा को इस बाबत सस्पेंड भी कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार मनु महाराज ने दो दरोगा को तत्काल सस्पेंड किया है। काम में लापरवाही बरतने को लेकर इन पुलिस अफसरों के खिलाफ यह कदम उठाया गया है। इनके खिलाफ डीआईजी को शिकायत मिली थी। जांच में शिकायत सही पाए जाने के बाद इन अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। Bihar में खोले जाएंगे इकसठ मोटर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल। सड़क दुर्घटना में कमी लाई जा सके और नौसिखिया वाहन चालकों को कुशल प्रशिक्षण दिया जा सके, इसके लिए Bihar में कुल मिलाकर इकसठ मोटर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने की कवायद तेज हो गई है। वहीं निजी क्षेत्र के संस्थानों या व्यक्तियों को रोजगार का एक बड़ा अवसर भी मिलने वाला है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि राज्य के निजी क्षेत्र में इच्छुक संस्थानों व्यक्तियों द्वारा आधुनिक तकनीक पर आधारित मोटर वाहन चालक प्रशिक्षण विद्यालय की स्थापना को बढ़ावा देने के लिए मोटर वाहन चालक प्रशिक्षण संस्थान प्रोत्साहन योजना शुरू की जा रही है। मोटर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने के लिए कई जिलों में जिलावार तीन श्रेणी में बैठक कर लक्ष्य निर्धारित किया गया है। कोविड 19 के माहौल में भी Patna IIT ने अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़ा। कोविड 19 में अगर सबसे ज्यादा कोई भी चीज प्रभावित हुई है तो वो है रोजगार। कोविड 19 के माहौल में लाखों लोगों की नौकरी भी चली गई है, लेकिन कुछ संस्थान ऐसे भी है जो इस दौरान लोगों को जॉब देने में कोताही नहीं बरतते देखे गए हैं। आईआईटी Patna, जिसमें कोरोना के माहौल में भी जॉब देने का रिकॉर्ड बनाया है। खास बात यह है कि जॉब देने के मामले में आईआईटी Patna ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बीटेक और एमटेक मिलाकर संस्थान के तिरासी दशमलव पाँच एक प्रतिशत स्टूडेंट्स का नया सिलेक्शन हुआ है। वहीं दूसरी तरफ सत्र 2019 और 20 में प्लेसमेंट की प्रक्रिया समाप्त हो गई है। परिवहन विभाग Bihar में डेढ़ सौ बसों की करेगा खरीदारी। परिवहन विभाग ने आने वाले समय में डेढ़ सौ बसों की खरीदारी करने का ऐलान किया है। विभाग ने इसकी पूरी तैयारी कर ली है। जल्द ही बसों की खरीदारी की जाएगी और Patna सहित राज्य के अन्य शहरों में इसका परिचालन भी शुरू करवाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बीते दिन आयोजित करवाई गई समीक्षा बैठक में यह पाया गया कि राज्य में बसों की आवश्यकता अभी भी कई रूटों पर काफी ज्यादा है। विशेषकर अभी जिन रूटों पर गाड़ियां चल रही है वहां यात्रियों के बीच परिवहन निगम की बसों की मांग अधिक है। लोगों के बीच इसे दिलचस्पी को देखते हुए निगम ने तय किया है कि डेढ़ सौ बसों की और खरीदारी की जाएगी।
सूबे में नए वित्तीय वर्ष का बजट बनाने के लिए ऑनलाइन सुझाव लेने की प्रक्रिया हुई शुरू। नए वित्तीय वर्ष 2021-22 के बजट को तैयार करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। कोविड 19 को देखते हुए विभागों से ऑनलाइन सुझाव लेने पर विचार किया जा रहा है। कोविड 19 के इस माहौल में इस बार विभागों के साथ बैठक नहीं होगी। अपने बजट के लिए वित्त विभाग ने इससे संबंधित पहल भी तेज कर दी है। नए बजट की रूपरेखा तैयार करने के लिए सभी विभागों से आय और व्यय का प्रारूप एकत्र करने की पहल भी तेज हो गई है। इसके लिए 2 दिसंबर से सभी विभागों के साथ वित्तीय विभाग की बारी है। बैठक का दौर भी शुरू होने जा रहा है, जो कि 9 दिसंबर तक जारी रहेगा। किसानों की बदहाली को लेकर चिराग पासवान ने नीतीश पर साधा निशाना। राज्यसभा के लिए रीना पासवान को प्रत्याशी बनाए जाने का महागठबंधन के प्रस्ताव को चिराग पासवान ने ठुकरा दिया है। इसको लेकर राजद नेता श्याम रजक ने भी दोबारा चिराग को ऑफर दिया और कहा कि यह सीट लोजपा की है और रामविलास के सहयोगी होने के नाते रीना पासवान को इस सीट पर उतरना चाहिए। वहीं किसान के साथ हो रहे अन्याय को लेकर भी चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पंद्रह साल से वो इस राज्य में मुख्यमंत्री हैं। यह बात बेहतर बता सकते हैं कि बातचीत से हर चीज का हल निकाला जा सकता है। अगर सही तरीके से किसान के साथ बैठक की जाए तो उनकी समस्या भी दूर हो सकती है। Sushil Kumar Modi आज करेंगे राज्यसभा के लिए नामांकन। जहां राज्यसभा की एक सीट पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान के गुजर जाने के बाद लोजपा के खेमे में रहने की उम्मीद जताई जा रही थी, वहीं भाजपा ने सुशील मोदी के नाम को सामने लाकर सबको चौंका दिया, जिसके बाद आज Bihar के उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi नामांकन दर्ज करने वाले हैं। इसके बाद राज्यसभा चुनाव की लड़ाई दिलचस्प होती दिख रही है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार नामांकन के दौरान सुशील मोदी के साथ मुख्यमंत्री Nitish Kumar सहित अन्य नेता मौजूद रहेंगे। Patna के प्रमंडलीय आयुक्त संजय अग्रवाल के समक्ष नामांकन पत्र दाखिल किया जाएगा। वशिष्ठ नारायण सिंह ने मंत्रिमंडल के विस्तार की कही बात। Nitish Kumar के मंत्रिमंडल का विस्तार समय पर होने वाला है। जदयू के प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह ने ईटीवी भारत से बातचीत के दौरान इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि ऐसे तो आधिकारिक रूप से मुख्यमंत्री Nitish Kumar एक फैसला लेंगे कि कब मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, लेकिन मंत्रिमंडल का विस्तार समय पर और जल्द होगा। वशिष्ठ नारायण सिंह ने कहा है कि एनडीए के घटक दलों में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। पहले भी Nitish Kumar के नेतृत्व में एकजुटता के साथ काम होता है। मंत्रिमंडल विस्तार पर भी जल्द निर्णय होगा। आज प्रतिवाद दिवस के अवसर पर होने वाले आंदोलन को राजद ने दिया समर्थन। किसानों के आंदोलन पर लगातार पुलिस की तरफ से दिखाई जा रही सख्ती के बाद भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 2 दिसंबर को राज्य भर में परिवाद दिवस मनाने वाली है। राज्य भर में होने वाले इस विरोध प्रदर्शन को राजद ने भी अपना समर्थन दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, आज राज्य के सभी जिलों में किसान आंदोलनकारियों के ऊपर सरकार की तरफ से दिखाई गई सख्ती के विरोध में प्रतिवाद दिवस मनाया जाएगा और जिला से लेकर प्रखंड एवं पंचायत स्तर तक धरना आदि आयोजित करवाए गए हैं। वहीं इस मुद्दे को लेकर राजद के पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता चितरंजन गगन ने बताया है कि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने किसान विरोधी काले कानून के खिलाफ किसानों के इस आंदोलन को सक्रिय समर्थन देते हुए पार्टी पदाधिकारी, कार्यकर्ताओं और समर्थकों से आज के इस प्रतिरोध दिवस को ऐतिहासिक रूप से सफल बनाया जाए।
मंगल पांडे ने Tejashwi Yadav को राजनीति की मर्यादा समझने की दी नसीहत। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने Tejashwi Yadav को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने राजद द्वारा लोजपा को दिए गए ऑफर को ठुकराए जाने पर अपना बयान दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि उन्हें राजनीति की मर्यादा नहीं पता है। आज जो नेता प्रतिपक्ष है वो परंपराओं को तोड़ने की बात करते हैं। दरअसल राजद चाहता है कि दलित नेता के गुजर जाने से खाली हुई इस सीट के लिए किसी दलित को ही मौका दिया जाए। श्याम रजक जैसे कई नेता इस लिस्ट में शामिल है, लेकिन राजद के रणनीतिकारों की यही सोच सामने आ रही है कि अगर चिराग पासवान सहमति देते हैं तो उनकी माता रीना पासवान को इस सीट से खड़ा किया जा सकता है और सियासी तौर पर रणनीति बनाई जा सकती है। लेकिन चिराग पासवान ने साफ कर दिया है कि वो इस बार भी भाजपा के साथ है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में 2 दिसंबर का अपना ही एक खास महत्व है, क्योंकि इस दिन कई महत्वपूर्ण घटनाएं घटी जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज होकर रह गई है। 1911 में भारत आने वाले ब्रिटेन के पहले राजा और रानी जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी बने। उनके मुंबई आने की याद में गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था। उन्नीस सौ नवासी में भारत के सातवें प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह बने। 2014 में भारतीय राजनेता एवं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री अब्दुल रहमान अंतुले ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। उन्नीस सौ बहत्तर में भारतीय अभिनेता अपूर्व अग्निहोत्री का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ उनसठ में भारतीय अभिनेता बोमन ईरानी का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ सैंतीस में भारतीय राजनीतिज्ञ मनोहर जोशी का जन्म हुआ था। गौतम गंभीर ने टीम इंडिया के एक्स फैक्टर को बताया नाम। गौतम गंभीर ने टीम इंडिया के एक्स फैक्टर का बताया नाम। भारतीय क्रिकेट टीम इन दिनों ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर है। टीम इंडिया वनडे सीरीज के पहले दोनों ही मुकाबले हारकर सीरीज गंवा चुकी है और तीसरे एक दिवसीय मैच में टीम अपना सम्मान बचाने के इरादे से मैदान में उतरेगी। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में खेले गए दोनों ही वनडे मैच में भारतीय गेंदबाजों की जमकर पिटाई हुई है। पिछले दौरे पर अपने गेंदबाजी से ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज को घुटने टेकने पर मजबूर करने वाले जसप्रीत बुमराह भी अब तक दोनों ही मैचों में काफी महंगे साबित हुए हैं। इसके बावजूद भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर ने बुमराह को टीम इंडिया का एक्स फैक्टर बताया है। व्हाट्सएप ने अपने यूजर के लिए रोल किया तीन नया फीचर। व्हाट्सएप अपने यूजर के लिए आए दिन नए नए फीचर्स को रोल करता रहता है। इसी क्रम में अब व्हाट्सएप ने तीन नए फीचर को एक बार फिर से रोल किया है, जिसके तहत नया एनिमेटेड स्टिकर पैक यूजर के लिए जारी किया गया है। इसके साथ ही नया स्टिकर सर्च फीचर भी अब व्हाट्सएप पर लोगों को मिलेगा। इतना ही नहीं, मेन वॉलपेपर्स का विकल्प भी मिलेगा। अब लोगों को व्हाट्सएप पर आसानी से मिलेगा। मिली जानकारी के मुताबिक कंपनी ने ढेर सारे नए वॉलपेपर अपने प्लेटफॉर्म में जोड़े हैं। इस लिस्ट में custom chart wallpaper, doodle wallpaper, light और डार्क वॉलपेपर्स शामिल है। इसके अलावा यूजर को दुनिया भर के मशहूर आर्किटेक्चर और प्रकृति से जुड़े वॉलपेपर्स भी देखने को मिलेंगे। सुशांत सिंह राजपूत की बहन ने शेयर किया एक इमोशनल पोस्ट। सुशांत सिंह राजपूत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने सोशल मीडिया पर दिवंगत एक्टर की एक पुरानी पोस्ट को शेयर किया है। इस पोस्ट में सुशांत ने सही और गलत के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हुए वो नजर आए हैं। श्वेता के इस पोस्ट को देखते ही सोशल मीडिया पर तेजी से फैल गया। सुशांत के फैंस श्वेता के इस पोस्ट पर अपना रिएक्शन दे रहे हैं। श्वेता सिंह कीर्ति ने अपने भाई सुशांत के जिस पोस्ट को शेयर किया है वह सुशांत ने 12 दिसंबर 2018 को शेयर किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि जो चीज़ हम सभी को साथ ले आए वो सही है, जो हमें अलग करे वो गलत है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 1 दिसंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम छियालीस हजार नौ सौ बीस रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार नौ सौ बीस रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो साठ हजार दो सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत चौरासी दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रितेश कुमार, लालू कुमार, अमीषा कुमारी, शशि कुमार, रुपेश यादव, मनोज कुमार, जीवन अमृत, संदीप वर्मा, शंकर शाह, असलम राज, रविंद्र पासवान, दिनेश शर्मा, संजीव कुमार सिंह, सुभाष कुमार, श्रवण कुमार, आदिल अमन, राजीव चौधरी, गोविंद कुमार, प्रभुनाथ गुप्ता, ओम प्रकाश। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार राजद की तरफ से लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान को राज्यसभा पहुंचाने के प्रस्ताव को चिराग को स्वीकार करना चाहिए था या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।